जी, मेरा नाम राखी रावण।
राखी रावण है।
जी,
मैडम, आपने जो रावण जो शब्द लगाया है, इसका क्या तात्पर्य? आपने रावण का नाम लगाया, देवी सिंह और पार्वती या दुनिया भर के ऐसे नाम लगा लेते, तो आपने रावण ही क्यों लगाया है?
मैंने पहले भी कई इंटरव्यू में बताया कि रावण नाम क्यों लगाया है। रावण हमारे बौद्ध राजा थे, भगवान बुद्ध के धर्म का पालन करते थे, लेकिन आज पूरे भारत के अंदर लगभग लगभग रावण को दशहरे के दिन जलाया जाता है। 10 सर रावण के बताए जाते हैं। जो भगवान बुद्ध के धर्म की 10 पारमिताएं थी वो 10 सर बता दिए। हमारे राजा का इतिहास हमसे छीन लिया गया, बुद्धिस्टों का इतिहास खत्म कर दिया गया। वही इतिहास बताने के लिए मैंने रावण नाम लगाया।
आप किसको राजा मान रही हैं? आपने बताया कि 10 सिर वाला बताया, ये बताया, आप राजा किसको मान रही है जो बौद्ध धर्म का पालन करते? किसने बौद्ध धर्म अपनाया था?
रावण ने, हालांकि रावण जो यूज किया गया है ये हकीकत है, जहाँ तक मैंने पढ़ा है वो बृहद्रथ मौर्य के लिए रावण यूज किया गया है। बृहद्रथ मौर्य मौर्य काल के 10वें राजा थे और वो बुद्धिस्ट राजा थे, लेकिन क्योंकि 10वें राजा थे उनकी हत्या कर दी गई और बौद्ध शासन का यहाँ से खात्मा हो गया। तो वही सच्चाई बताने के लिए हम उन्हीं को अपना राजा मानते हैं जो सम्राट अशोक के वंशज थे, और हमने ये रावण नाम लगाया है।
राखी रावण जी, आपको बौद्ध धर्म की ये जो एक ज्ञान है वो कहाँ से प्राप्त हुआ?
भगवान बुद्ध के धर्म का ज्ञान तो मुझे बचपन से था, लेकिन जो मुझे पूरी तरह से ज्ञान हुआ या मैं ज्ञान कर रही हूँ या पढ़ रही हूँ, उसके लिए मुझे मेरे गुरुजी श्रद्धेय डॉक्टर DVS Sehra जी, उन्होंने एक कैडर के अंदर मुझे बताया और फिर उन्होंने मेरे अंदर देखा कि ये बता सकती है। फिर उन्होंने मुझे बाबा साहब और भगवान बुद्ध के धर्म की पूरी बात बताई और मुझे कहा कि तुम समाज के बीच जाके लोगों को बता सकती हो, जगा सकती हो, तुम्हारे अंदर वो क्षमता है, वो ताकत है। तो उन्होंने अपनी पूरी ताकत मेरे ऊपर लगा दी।
मैडम, आपने बताया कि मैं एक छोटी थी जब इसे मुझे भगवान गौतम बुद्ध का ज्ञान था, तो क्या परिवार के अंदर इस तरीके की चर्चाएं होती थी कि बौद्ध धर्म की बात कर रहे हैं, या पूरे परिवार के अंदर जहां आपके माता पिताजी थे, क्या वो इस धर्म को मानते थे वो?
जी, मेरे पिताजी बौद्ध धर्म को मानते थे। मेरी शादी जो हुई वो बौद्ध धर्म से हुई,
तो आप लोग कहाँ के रहने वाले हैं जहाँ ये बाबा साहब की बात करते थे, गौतम बुद्ध की बात करते थे?
हिंदू रीति से नहीं हुई।
आप अपनी मम्मी का, अपने पापा का नाम बताएं।
मैं मोदी नगर से निवाड़ी रोड पे थोड़ा आगे जाके एक गांव है, बहुत छोटा सा गांव है, अब तो उसे कंबाइंड कर दिया गया है। पहले नानू गांव था, अब नानू धोलड़ी के नाम से उसे जाना जाता है। मेरे पिताजी का नाम श्रद्धेय दिसंबर सिंह जी है और मेरी माताजी का नाम श्रद्धा भगवती जी है।
मैडम, आपकी जो प्रारंभिक Education, आपकी जो शिक्षा रही वो कैसे रही?
हमारी जो प्रारंभिक शिक्षा रही वो गवर्नमेंट के जो प्राइमरी School होते हैं उन्हीं में मैंने शिक्षा ली। फिर जो गवर्नमेंट के इंटर College होते हैं फिर उन्हीं में शिक्षा ली। डिग्री College जो गवर्नमेंट के होते हैं उन्हीं में डिग्री ली। यही हमारी शिक्षा हुई और मैंने ग्रेजुएट किया है।
मैडम, जैसे कि जब शिक्षा लेने के बाद में आपकी शादी वादी की बातें करें तो क्या आपको ये लगता था कि हिंदू धर्म से करें या बौद्ध धर्म से करें, या आपकी एक अपनी चॉइस थी अगर मेरी जिस लड़के से शादी हो वो बुद्धिस्ट हो, या क्या मतलब आपका एक पारिवारिक असरा?
मैंने अभी बताया कि जब मैं छोटी थी या शादी से पहले तो मैं बाबा साहब के बारे में ज़्यादा नहीं जानती थी, ना ही मैं भगवान बुद्ध के बारे में जानती थी। मैंने अभी बताया कि जब सहरा जी मेरे पास आए, इन्होंने मुझे बताया आज गुरुजी के रूप में या मेरे पिता धर्म पिता के रूप में ये जाने जाते हैं, तो मैंने तब ज़्यादा जाना। अब शादी किस तरीके से कर रहे हैं तब तो मेरे पिताजी के ऊपर डिपेंड था। मेरे पिताजी हिंदू रीति से शादी करने के समर्थक नहीं थे। उन्होंने मेरी दो बड़ी बहनों की शादी भी बौद्ध रीति से ही कराई थी। तो अगर वो मेरी शादी हिंदू रीति से कराते तो मैं तब भी ऑब्जेक्शन नहीं करती, क्योंकि अगर मुझे पहले हिंदू धर्म और बौद्ध धर्म के बारे में पता नहीं था। लेकिन पता लगने के बाद आज मैं दुनिया में जाकर पूरे समाज के बीच जा जाकर यही बात बताती हूँ कि बाबा साहेब ने जो हमें रास्ता दिया है या हमारा जो शादी करने का तरीका है, जो फेरे डाले जाते हैं, उसमें तुमसे शपथ ली जाती है कि तुम पति के चरणों की दासी हो, तो तुम्हें कोई अधिकार नहीं बनता कि अपने पति से कोई इच्छा रखो या डिमांड रखो, क्योंकि जो पति बोलेगा तुम तो उसकी दासी हो। लेकिन जब बौद्ध धर्म से तुम्हारी शादी होती है तो वहाँ हमें समानता का अधिकार मिलता है।